नमस्कार दोस्तों, Khushboo Vlogs में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको बाज़ार जैसी चाट बना के आपको दिखाती हूँ, जो बिल्कुल चटपटी और मार्केट जैसी होगी। माफ़ करना दोस्तों, हमारे पास स्टैंड नहीं है, इसके लिए हमने एक हाथ से मोबाइल पकड़ी हुई हूँ और दूसरे हाथ से बना रही हूँ। इसके लिए क्वालिटी में थोड़ा ऊपर नीचे होगा। आप वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए चाट की रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। यह हमने थोड़ा सा एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल दी हूँ, आप देख सकते हैं इसको, और साथ में Oil भी डाली हुई हूँ। अब मैं थोड़ा इसको लाल कर लेती हूँ। इसमें एक मिर्ची, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डाल के मैं थोड़ा सा इसको भून लेती हूँ एक मिनट तक। गैस का फ्लेम हमने स्लो रखा है, तेज़ रहेगा तो हमारा मसाला जल जाएगा, इसके लिए हमने गैस का फ्लेम स्लो रख के एक मिनट तक ऐसे छोड़ दूँगी पकने के लिए। तब तक मैं टमाटर को बारीक काट लेती हूँ। इसके बाद मैंने ये टमाटर भी इसमें डाल दिया, आप देख सकते हैं। और इसको भी मैं गलने के लिए एक मिनट के लिए छोड़ दूँगी। आलू टिक्की को मैं पहले से बना ली थी। अगर आपको आलू टिक्की बनाना है तो सबसे पहले आलू को उबाल कर छील ले, फिर उसको मैश कर ले। मैश करने के बाद उसमें हल्का सा नमक डाल के तवे पे रख दे फ्राई करने के लिए। इस तरह हमने आलू टिक्की बनाया है, तो आप भी इस तरह बना के ट्राई कर सकते हैं। टिक्की भी दो डाल देती हूँ। अब इसको छोड़ देती हूँ ऐसे दो मिनट के पकने के लिए। मैं छोले को पहले से भी बना ली थी और छोले बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कप मटर लिया था, उसको मैंने रात को भिगो दिए थे पाँच से छः घंटे के लिए। सुबह मैंने उसमें इमली के पानी के साथ में मैं उसको बॉईल कर ली थी। मैं इसमें मसाला ऐड कर रही हूँ, ये आप देख सकते हैं। मैंने धनिया पाउडर, भुना जीरा और नमक डाल दी हूँ और लाल मिर्च डालूँगी। तीखा या मीडियम खाना है, जैसा आपको खाना है आप वैसा डाल सकते हैं। थोड़ा सा चाट मसाला मैं डाली हूँ। अब टिक्की को इस तरह मैं मैश कर ले रही हूँ। इस तरह मैश करने से मसाले हमारे सब इसमें मिक्स हो जाते हैं। अब इसके बाद मैंने जो chola बना के रखी थी वो भी इसमें डालूँगी।
इस तरह मैं इसको दो मिनट के लिए अच्छे से पका लूँगी ताकि जो इसमें पानी है वो सोख लेगा दो मिनट के बाद। ये हमने इमली का पानी डाला है, ये आप देख सकते हैं। थोड़ी चटपटी और खट्टी होने के लिए मैंने ये सब किया। इसी तरह हम सब धीरे धीरे पानी को सुखा लूँगी। आपको चाट जितना सूखा पसंद है आप उतना इसको बना सकते हैं अपने हिसाब से। मैं मुंबई में रहती हूँ और मुझे गांव जैसी चाट यहाँ नहीं मिलती है तो मैं इस तरह बनाती हूँ। तो आप देख सकते हैं हमारी चाट कितनी परफेक्ट तरीके से बन गई है। दोस्तों, हम लोग मेले में जाते हैं, इसी तरह का चटपटा चाट खाना पसंद करता है, या मार्केट में जाए तो ठेले की चाट इसी तरह चटपटी होती है। तो आप देख सकते हैं ये हमारी मार्केट जैसी चाट बनके तैयार हो गई है। और अब मैं इसको एक प्लेट में निकालूंगी जिसमें प्याज, बारीक कटा हुआ धनिया, नमकीन डाल के आप इसको खा सकते हैं। तो मैं जा रही हूँ खाने, आप भी इसी तरह खाइएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।